फिल्म आखें के ओलाल दुपटे वाली गीत किन पर फिल्म आया गया था याद है इस गीत के द्रिशे में गोविंदा के साथ रितू शिवपुरी थी रितू ने महेज 17 वर्ष की उम्र में इस फिल्म के साथ मनुरण जन की दुनिया में कदम रखा था फिल्म का डेविड दवन द्वारा निर्देशित फिल्म आखें उस वर्ष की सरवाधिक कमाई करने वाली फिल्मों में से एक थी रितू शिवपुरी का जन्म 22 जन्वरी 1975 को अभिनेता ओम शिवपुरी और सुधाशिवपुरी के घर हुआ अभिनेत्री और मॉडल रितू ने हिंदी और कंणर सिनिमा में भी काम किया है ओम शिवपुरी और सुधाशिवपुरी की बेटी रित उन्हें उम्र के 17-20 साल में ही ओडानभारनी शुरू कर दी थी उन्होंने आर्यापार 1997 हद कर दी आपने 2000 का मलजा 2001 शक्ती दपावर 2002 हम सब चोड़ है 1995 भाई भाई 1997 काला समराजे 1999 दुबाई रिटर्न 2005 एक जिन्दिक जान 2006 जैसी फिल्मों में काम किया है बलिवुड में खास पहचान बनाने में नाकाम्यावी रही रिटू ने नौन फिल्मी वेकर ग्राउंड से तालुक रखने वाले हरी वेंकट से शादी कर ली और कई सालों तक बलिवुड से खुद को दूर रखा लगभग एक दशक बाद रितू शिवपूरी अनिल कपूर के धारावाही 24 में चिकित्सक की भूमिका में देखी हाल ही में रितू ने इंस्टाग्राम पर अपनी कुछ फोटो साजा की थी जिन में वे काफी ग्लैमरस नजर आई सोशल मीडिया पर एक्टिम रितू को इंस्टाग्राम पर साड़े तीन लाग से ज्यादा लोग फोलो करते हैं इंस्टाग्राम पर वह कई ग्लैमरस और फैमिली फोटो चैर करती रहती हैं बोलेवुड के आलावा रितू ने कंणर सिनिमा में कुछ यादगार भूमिकाएं की हाला की करीब एक दशक से रितू मनुर अंजन की दुनिया से कटी हुई थी क्यूंकि वेह शादी और परिवार की जिम्मदारी निभाने में व्यस्त थी रितू कहती है मैंने फिल्मों के साथ शुरुआत की बाद में जब 2006 में मैंने टीवी शो किया तब मैं एक दिन में 18 से 20 घंटे शूटिंग करती थी जब मैं घर लोट थी थी तब मेरे पती सो जाया करते थे तब मुझे महसूस हुआ कि मैं अपने परिवार को नजरंदाज कर रही हूँ और इसलिए मैंने एक तिंग छोड़ दी रितू की जिंदगी में एक दिन अचानक एक तूफान आया उनके पती हरी को स्पाइन में ट्यूमर डिटेक्ट हुआ था इस पर उनका कहना है वो मेरे लिए बहुत मुश्किल समय था बहुत तनाव से गुजर रही थी मैं तरह तरह कि आशंकाओं से घिर गई थी लेकिन वे बिमारी से लड़े और कुछ साल में ठीक हो गए वे मुझे अपनी बैकबोन मानते हैं और कहते हैं उन्हें मुझसे ही शक्ती मिलती है